तो ऐसा ग्लिच इफेक्ट आप भी अपनी वीडियो में अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए आपको ज़रूरत पड़ेगी एक तो बैकग्राउंड वीडियो की और दूसरी आपके सब्जेक्ट की वीडियो की। देन इसके लिए आपको अपने फ़ोन को एक जगह स्टेबल रखना है, तो आप ट्राईपोड या किसी भी चीज़ का आप यहाँ पे यूज़ कर लीजिएगा। देन ये वाला ग्लिच इफेक्ट एडिट करने के लिए हम यहाँ पे यूज़ करने वाले कैपकट एप्लीकेशन को। तो जो भी एडिटिंग के स्टेप्स है वो आगे आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे, तो इसलिए किसी भी पार्ट को आपको स्किप बिल्कुल भी नहीं करना है। देन कैपकट का लिंक आपको टेलीग्राम पे मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो चलते हैं हम अपनी मोबाइल स्क्रीन पर ताकि ये ग्लिच इफेक्ट मैं आपको सिखा सकूँ।
तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, कैपकट एप्लीकेशन को ओपन करेंगे। कैपकट आप टेलीग्राम से जाके डाउनलोड कर सकते हो, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। तो ओपन करने के बाद में कैपकट को यहाँ पे न्यू प्रोजेक्ट को हम यहाँ पे सबसे पहले ओपन करेंगे और न्यू प्रोजेक्ट पे क्लिक करने के बाद में यहाँ से हम अपनी दोनों क्लिप्स को ऐड करेंगे। पहली क्लिप्स हमारी जो बैकग्राउंड की हमने एक या दो सेकंड की शूट करी थी वो वाली, और दूसरी हमारी जो वीडियो है जिसमें हमें इफेक्ट अप्लाई करना है वो दोनों क्लिप्स हम यहाँ पे ऐड कर लेंगे एच डी के अंदर। होने के बाद में अब हम क्या करेंगे, जैसे इसमें हमारे बैकग्राउंड की ये वाला पार्ट था तो मैं इसको क्या करूँगा, यहाँ से इसको स्प्लिट कर दूंगा, लेयर पे क्लिक करके स्प्लिट करूँगा और आगे वाले पार्ट को डिलीट कर दूंगा। देन ये हमारी कुछ एक सेकंड की एक बैकग्राउंड की वीडियो बन गई, देन दूसरी हमारी ये वाली वीडियो। अब आपको दोनों वीडियो के बीच में एक आपको ट्रांजिशन का नज़र आ रहा होगा, एक ऑप्शन वाइट कलर का एक बॉक्स नज़र आ रहा है दोनों लेयर्स के बीच में, तो आपको इस वाले पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको ऊपर जो टाइमलाइन है ऊपर आपको कुछ इफेक्ट देखने को मिलेगा, ग्लिच। ग्लिच पे क्लिक करके यहाँ पे आपको स्ट्रोब का आपको देखने को मिलेगा, स्ट्रोब और स्ट्रोब सेकंड। तो आपको स्ट्रोब फर्स्ट वाले पे क्लिक करना और उसकी आपको टाइमिंग पूरी कर देनी है, यानी 0.5 सेकंड तक कर देनी है। देन कुछ इस तरीके से हो जाएगी। एक बार आपको वापस इसको चेक कर लेना है। ये वाला इफेक्ट आपको केवल लेटेस्ट जो वर्जन है कैपकट का उसमें देखने को मिलेगा। देन यहाँ से हम क्या करेंगे, अब वीडियो की हमने क्या कर दी, साउंड को म्यूट कर दिया है स्टार्ट वाले की। अब हमें क्या करना है, बीच में इफेक्ट में जो साउंड है वहाँ पे हमें साउंड अप्लाई करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, ओवरले पे क्लिक करेंगे, क्योंकि हमें एक ग्लिच का साउंड भी चाहिए। तो ओवरले वाले ऑप्शन पे आएंगे, ऐड ओवरले पे क्लिक करेंगे और यहाँ से मेरे पास एक ग्लिच का साउंड है वो टेलीग्राम पे मिल जाएगा आपको। तो टेलीग्राम के चैनल को आपको ज़रूर वहाँ पे जाके ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, सारी चीज़ें आपको वहीं पे मिल जाएगी। देन यहाँ से हमने ये कर ली है वीडियो। अब इसका हमें साउंड एक्सट्रैक्ट करना है तो नीचे आपको ऑप्शन मिल जाएगा ऑडियो एक्सट्रैक्ट का, तो एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक कर देना आपको। जैसे इस पर क्लिक करोगे तो इस क्लिप का आपको ऑडियो बिल्कुल निकल जाएगा। देन बैक एरो पे क्लिक करके ऊपर ही आपको ब्लैक कलर का नजर आ रहा है, इससे हम अपनी वीडियो क्लिप को डिलीट कर देंगे और ऑडियो हमारे यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। तो मैं आपको एक बार प्ले करके यहाँ पे दिखा देता हूँ।
तो ऐसा ग्लिच
तो कुछ इस तरीके से हमारी क्लिप है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो भी आगे का एक्स्ट्रा पार्ट है उसको मैं यहाँ से ट्रिम कर देता हूँ।
तो ऐसा ग्लिच इफेक्ट आप भी अपनी वीडियो में अप्लाई कर सकते हो। तो इसके लिए आपको जरूरत पड़ेगी एक
तो कुछ इस तरीके की हमारी यहाँ पे ग्लिच इफेक्ट आप देख लीजिए साउंड के साथ में। एक बार मैं प्ले ओवर यहाँ पे कर देता हूँ।
तो ऐसा ग्लिच इफेक्ट आप भी अपनी वीडियो में अप्लाई।
तो कुछ ऐसी हमारी क्लिप यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। अब इसको आपको ऊपर एक्सपोर्ट पे क्लिक करना है और इसको यहाँ पे फुल एचडी में सेव कर लेना।